आज बात करते हैं कि इंग्लिश की स्ट्रेटेजी क्या हो सकती है आखिरी के एक महीने के लिए। अब इंग्लिश को तीन हिस्सों में हम बांट सकते हैं। एक होता है हमारा वोकेबलरी वाला सेक्शन, दूसरा होता है ग्रामर वाला पोर्शन और तीसरा रहेगा कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड क्वेश्चंस। तो अब हम इनको एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले अगर हम वोकेबलरी की बात करें तो यहाँ पे 50-50% चांस चलता है, मतलब कि आपके तैयार किए हुए शब्दों में से ही अगर सवाल आया तब तो वो हमसे बन जाएगा, लेकिन अगर कुछ दूसरा शब्द आ गया जो हमने तैयार ना किया हो तब हमसे वो सॉल्व नहीं हो पाता। ग्रामर की अगर मैं बात करूं तो ये ऐसा टॉपिक है जो तैयारी के साथ हर कोई सॉल्व कर सकता है। तीसरा, अगर हम कॉम्प्रिहेंशन की बात करें तो ये वाला सबसे मुश्किल पार्ट होगा इस पूरी एग्जाम का, और वो इसलिए क्योंकि ये पोर्शन उन्हीं से बनेगा जो कि इस पर एक्चुअली मेहनत करते होंगे। अदरवाइज इसका कोई शॉर्टकट, कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं होती। अब सबसे पहले हम बात करेंगे वोकेबलरी की, कि वोकेबलरी को हम किस तरह से तैयार करें। अब मैं वीडियो बनाने से पहले दूसरे यूट्यूब पे दूसरे चैनल्स के वीडियो देख रहा था कि वो लोग क्या किस तरह से पढ़ाते हैं, क्या चीज़ें कराते हैं। तो दो चीज़ें मुझे वहाँ पे बेसिक दिखी। पहला, कई लोग नेमोनिक्स का यूज़ करके आपको पढ़ा रहे होते हैं, मतलब वो इंग्लिश का वर्ड आपको दिखाएंगे, उसके साथ कुछ मिलता जुलता शब्द बताएंगे या फिर कुछ फोटो से एसोसिएटेड आपको दिखा के याद कराएंगे। तो वो तरीका हुआ नेमोनिक्स वाला। दूसरा जो मुझे दिखा वो है रूट वर्ड वाला, कि वो रूट वर्ड के हिसाब से आपको पढ़ाते हैं जैसा नॉर्मन लेविस में लिखा हुआ है उस हिसाब से। अब पहले तरीके की अगर मैं बात करूं नेमोनिक्स की, तो अगर हमारे पास सिर्फ 100-200 शब्दों का ही सेट होता, अगर हमें सिर्फ वही तैयार करने होते तब तो नेमोनिक्स वाला पार्ट बहुत अच्छा होता, बहुत सही तरीका होता वो याद करने का। लेकिन अगर हम अपनी एग्जाम में देखें तो कोई ऐसा सेट तो है नहीं कि सिर्फ इतने ही शब्दों में से जो है सवाल पूछे जाएंगे। हमारे सामने तो 500, 1000 कितने भी शब्द हो सकते हैं। तो अगर मुझे 1000 शब्द याद करने हैं तो क्या मैं, क्या मैं उसके लिए 1000 नेमोनिक्स भी याद करूंगा साथ में? तो ये तो कोई सेंस नहीं बन रहा ना उस तरीके का। तो वो तरीका मुझे थोड़ा कम पसंद आया, क्योंकि ज़्यादा शब्द तो ज़्यादा जब ज़्यादा वर्ड हमें याद करने होंगे वोकेबलरी के, तब वो इफेक्टिव कम रहने वाला है। रूट वर्ड कई जगह हमारी हेल्प करता है। अगर आपको 60-70 रूट वर्ड भी अगर याद हैं तो उनसे जुड़े हुए जो सवाल होंगे कुछ वो बन सकते हैं, तो वो एक थोड़ा सा बेटर तरीका है। लेकिन जब शब्द ही हमारे 500 हज़ार जा रहे हैं तब हम उन्हें कैसे डील करें। तो वोकेबलरी की अगर मैं बात करूं, मैं क्या फॉलो करता था, तो vocabulary dot com करके एक वेबसाइट है, वहाँ पे आप अपना फ्री अकाउंट बना सकते हैं। ऐप उसका नहीं है, लेकिन अपने मोबाइल पे हम उसकी डायरेक्ट वेबसाइट खोल के भी उसे पढ़ सकते हैं। वहाँ पे खासियत ये थी जो मुझे लगी कि मैंने वहाँ पे नॉर्मन लेविस की जो एंड लिस्ट दी हुई है उसके वर्ड्स को वहाँ पे मैंने कंपाइलेशन के रूप में बना लिया, और वहाँ पे vocabulary डॉट कॉम उससे उसे एक क्विज के फॉर्मेट में बार बार टेस्ट करता रहता था। उससे ये होता था कि एक तो शब्द जो हैं वो मेरे तैयार होते जाते थे, प्लस वहाँ पे ट्रैकिंग भी चलती कि कितना परसेंट आपने इसे तैयार कर लिया है वो सब, तो ट्रैकिंग का मुझे फ़ायदा होता था। तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है शब्द याद तभी रहेगा जब हम उसे सेंटेंस में प्रयोग करके देखेंगे। तो वहाँ पे वो तीन चार सेंटेंस भी देते थे उस वर्ड से रिलेटेड, तो इस वजह से लिंक बन जाता है शब्द का आपके दिमाग के साथ। तो वो एक काइंड ऑफ अपने आप नेमोनिक्स आपका दिमाग बनाता जाएगा बैकग्राउंड में। तो ये बेस्ट तरीका है शब्दों को याद रखने का कि उन्हें सेंटेंस में प्रयोग करके देखा जाए। तो वो बेनिफिट मुझे वहाँ से मिलता था। और वो जो दो कंपाइलेशन बनाई है मैंने, दो लिस्ट हैं, वो मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों में लिंक दे दूंगा, आप उसको अपने अकाउंट में ऐड कर लेना। फिर वहाँ पे प्रैक्टिस का बटन रहेगा, उसे जब आप दबाएंगे तो वो एक एक करके सारे वर्ड्स आपसे पूछता जाएगा। और ऐसा आप कितनी भी बार कर सकते हैं एज पर your wish, और आप जब चाहें तब कर सकते हैं। तो आप चाहे ट्रैवल कर रहे हो तब, सोने से पहले अगर आप थोड़ा सा पाँच दस मिनट देना चाहते हो तब, तो इस तरह से आप, आपकी वोकेबलरी तैयार होती जाएगी। दूसरा, अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हो तो जो अभी तक आपने पढ़ा हो या जो बुक आपने परचेस करी हो जहाँ पे आपकी वोकेबलरी लिखी हो, अगर मैं टारगेट की बात करूँ कितना हम तैयार कर सकते हैं, अब हमारे पास तो एक ही महीना है अभी, तो एक, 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 एक रेफरेंस के लिए फिगर में अगर आपको दे दूं तो 500, लगभग 500 वोकेबलरी के वर्ड्स आप टारगेट कर सकते हैं। अपनी कैपेसिटी के हिसाब से आप इसे बढ़ा भी सकते हैं, तो वेल एंड गुड। तो 500 शब्दों का लगभग एक टारगेट आप बना के चलेंगे वोकेबलरी का कि अगर उसमें से शब्द पूछा गया, एग्जाम में आया या उससे एसोसिएटेड कुछ भी रहा, तो आपसे वो 100% फिर बनना चाहिए। वहाँ पे फिर ये ना हो कि याद नहीं आ रहा या फिर पढ़ा था लेकिन भूल गए, ये सब चीज़ें वहाँ पे नहीं चलेंगी। तो कुछ ऐसे शब्दों का आप अपने हिसाब से नंबर चूज़ कीजिए, 500, 600, 400 जो भी हो, कि वहाँ से फिर आपकी कोई गलती ना हो, कम से कम उतने तो 100% तैयार होनी चाहिए। तो अभी तक आपने जितनी भी वोकेबलरी पढ़ी थी, जहाँ से भी पढ़ी थी, अगर आपने उसको कहीं लिखा हुआ है या फिर कंपाइलेशन बना रखा है तो उसको आप रिवाइज करते जाइए। जितने भी शब्द हैं उनको आपको अब रिवाइज करना है, या फिर बुक के एंड में जो भी बुक आपके पास होगी उसके पीछे वोकेबलरी दी ही होगी, तो कुछ ना हो तो कम से कम उन्हीं शब्दों को आपको अब तैयार करना है। अब अगर एंटोनिम और सिनोनिम की बात करूं तो इसे अलग से तैयार करने का कोई मतलब होता नहीं है। अगर शब्द का मीनिंग आपको पता है तो आप एंटोनिम और सिनोनिम भी निकाल ही लेंगे, तो इसे अलग से तैयार करना कोई बेनिफिशियली होता नहीं है। दूसरा आता है वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। ये रिलेटिवली आसान पड़ता है क्योंकि हमें साथ में और भी शब्द दिए रहते हैं, सेंटेंस रहता है, तो वहाँ से कई बार हम मीनिंग को डिड्यूस कर लेते हैं, तो ये आसान पड़ जाता है। स्पेलिंग्स वोकेबलरी से जुड़ा हुआ है तो ये साथ में चलता है, इसमें कुछ अलग जैसा कुछ नहीं है। फिर आता है idioms and phrases. Idioms and phrases भी वोकेबलरी जैसा ही है, आपको पढ़ना है, उसका धीरे धीरे उसे तैयार करना है। तो ईडियम्स एंड फ्रेजेस में आप दो, दो सौ से ढाई सौ ये अपना टारगेट रख सकते हैं, इतने तो आपको किसी भी बुक के पीछे मिल जाएंगे। तो जो भी आपने बुक परचेस की हो उसके पीछे वोकेबलरी हो आप वो तैयार कर लीजिए, ईडियम्स एंड फ्रेजेस हो आप वो तैयार कर लीजिए। इसके लिए अलग से कोई बुक खरीद के उसको तैयार करने का बहुत ज़्यादा मीनिंग नहीं है, क्योंकि हमारे पास सिर्फ एक महीने का टाइम है और आपको लिमिटेड ही प्रिपरेशन अब करनी है।
अब बात करते हैं ग्रामर वाले पोर्शन की। तो ये रिलेटिवली पूरे सारे पोर्शंस मिला के थोड़ा सा आसान है क्योंकि इसकी तैयारी हम आराम से कर सकते हैं। ग्रामर के रूल्स रहेंगे, आपने जो भी कोई भी आपके पास किताब हो, स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं कि कौन सी किताब से हमें पढ़ना चाहिए, कौन सी किताब ज़्यादा बेटर है, तो आप जितनी भी किताबों के नाम बताते हैं वो सारी किताबें मेरे पास हैं। ग्रामर के रूल सब में एक जैसे लिखे हुए हैं, किताब के हिसाब से तो रूल बदल नहीं जाएंगे ना, तो ग्रामर के रूल्स तो वही रहेंगे। तो आप ये अभी चिंता मत कीजिए कि कौन सी किताब से पढ़ना चाहिए, किसी भी किताब से पढ़ लीजिए, एग्जैक्टली सेम ग्रामर के रूल्स लिखे हुए हैं, कोई वहाँ पे डिफरेंस नहीं। एरर डिटेक्शन वहाँ से आपका बन ही जाएगा। फिर आता है एक्टिव पैसिव और डायरेक्ट इनडायरेक्ट। ये जो दो सब्जेक्ट हैं, ये जो दो टॉपिक हैं, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट का टारगेट होता है, क्योंकि ये दो ऐसे टॉपिक है जहाँ पे आप पूरे कॉन्फिडेंस के साथ हंड्रेड परसेंट स्कोर कर सकते हैं। इतने बेटर टॉपिक हैं ये, तो यहाँ पे तो आपको हंड्रेड परसेंट का टारगेट रखना ही रखना है। एरर डिटेक्शन आप जितने रूल्स पढ़ेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, उस हिसाब से आप इन्हें कर पाएंगे। तो इस वक्त पे, इस मोमेंट पे आपको किताब की चिंता नहीं करनी है, जो किताब आपके पास है वही सबसे बेस्ट किताब है, आपको बस उसे ही रिवाइज करना है। टारगेट रखिए कि एग्जाम के पहले एटलीस्ट दो बार वो आपसे पूरी पूरी रिवाइज हो जाए, तो एरर वाले पार्ट आपके लगभग सारे हो जाएंगे। एक्टिव पैसिव ये तो करना ही करना है, इसमें तो कोई एक्सेप्शन नहीं है। अब चलते हैं सबसे मुश्किल पार्ट जो कि है कॉम्प्रहेंशन। अब ये मुश्किल क्यों होता है इसका मैं आपको रीज़न बताता हूँ। कॉम्प्रहेंशन में करना क्या है, जो लिखा हुआ है उसे ही पढ़ के हमें समझना है, लेकिन पढ़ा हुआ समझने में दिक्कत आती है। दिक्कत इसलिए आती है क्योंकि डिपेंड करता है कि जो पैसेज दिया हुआ है उसकी डेप्थ क्या है, उसमें किस तरह के शब्द लिखे हुए हैं, कितना वो आ, मतलब एक नॉर्मल सा है या फिर उसमें जो टॉपिक है वो बहुत डिफिकल्ट सा दिया हुआ है। प्लस लोग इसकी प्रैक्टिस बिल्कुल भी नहीं करते हैं। ये एक चीज़ जो मैंने नोटिस करी है कि लोग दिन भर बस ग्रामर पढ़ा करते हैं, वोकेबलरी पढ़ा करते हैं, लेकिन कॉम्प्रहेंशन पे बिल्कुल ध्यान नहीं देते। वो देते हैं ध्यान अब जब लास्ट मोमेंट आ जाता है और तब फिर उनसे बन नहीं रहा होता है। तो कारण यही है, ये लॉन्ग टर्म करने वाली चीज़ है कॉम्प्रहेंशन। इसमें कोई शॉर्टकट नहीं होता, कोई शॉर्ट ट्रिक नहीं होती, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो कोई आपको बता दे और आप उसे कर लेंगे और एग्जाम में आप स्कोर कर देंगे, ऐसा कुछ नहीं चलता है। अब अगर हम देखें सेंटेंस रीअरेंजमेंट, तो कुछ बेसिक चीज़ें रहती हैं कि कौन से शब्द हैं जिनसे सेंटेंस शुरू नहीं हो सकते हैं, तो वहाँ से हम इस चीज़ को पकड़ के कर सकते हैं। क्लोज टेस्ट, अगेन पूरा पैसेज पढ़ के हमें देखना पड़ता है कि किस मीनिंग में वो सेंटेंस को ले जा रहा है, हमारा पूरा पैसेज कहाँ पे जा रहा है, उस हिसाब से हमें वर्ड्स वहाँ पे चूज़ करने पड़ते हैं। पैसेज ये तो है ही अपने आप में, प्लस सेंटेंस इंप्रूवमेंट, ये जो लास्ट वाला है ये हो सकता है सबसे टफ। सबसे टफ क्यों? क्योंकि जो सेंटेंसेस दिए रहते हैं वो अपने आप में ग्रामेटिकली सही रहते हैं, तो वहाँ पे ग्रामर वाले रूल्स तो लगते ही नहीं है जो डिफिकल्ट टाइप के क्वेश्चन रहते हैं। वहाँ पे इंप्रूवमेंट की बात हो रही होती है, तो इंप्रूवमेंट किस सेंस में? इंप्रूवमेंट रहता है कॉम्प्रहेंशन के बेस पे कि समझने में या पढ़ने में कौन सा सेंटेंस है जो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो जब ज़्यादा बेटर की बात हो रही होती है इसका मतलब है सेंटेंस तो सही लिखा है, और उससे बेहतर क्या हो सकता है वो हमें करना पड़ता है। तो सबसे टफ अगर क्वेश्चन इंग्लिश में बन सकता है तो वो बनता है सेंटेंस इंप्रूवमेंट में, और ये हमें तभी समझ में आएगा जब हमारी कमांड होगी कॉम्प्रहेंशन पे। अब बात आती है कि इसे हम तैयार कैसे करें। तो कॉम्प्रहेंशन के लिए कई लोग बोलते हैं कि आपको न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए, एडिटोरियल पढ़ना चाहिए, या जो भी कहते हो। अब एडिटोरियल पढ़ने का मैं इसलिए सजेस्ट नहीं करता हूँ क्योंकि वो तो अपने आप में सबसे टफ रहता है। तो जो तैयारी शुरू कर ही रहा है या फिर जिससे इसमें कमांड नहीं है वो एडिटोरियल पढ़ के कैसे समझ पाएगा, वो उसके लिए पॉसिबल ही नहीं हो पाता है, वो और ज़्यादा डिस्करेज हो जाता है। तो न्यूज़पेपर वगैरह के चक्कर में आपको पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सिंपल सा आपको ये करना है, अब कॉम्प्रहेंशन के लिए आप प्रीवियस ईयर पेपर्स पर फोकस कीजिए कि उनमें कैसे पैसेज आए हैं, उन्हें आप पढ़िए, उसके आप क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। फ़ायदा क्या होगा, अब मैं आपको कंपेयर करवाता हूँ। मान लीजिए आपने न्यूज़पेपर में आर्टिकल पढ़ा, ठीक है, अब आपको सही समझ में आया कि नहीं, ये आप टेस्ट कैसे करेंगे, ये तो पता ही नहीं चलेगा। लेकिन अगर आप प्रीवियस ईयर से पैसेज सॉल्व करेंगे तो पहले तो आप पैसेज पढ़ेंगे, उसे समझेंगे, प्लस उसके बाद आपसे क्वेश्चन भी पूछे रहेंगे उसमें, तो वहाँ आपको पता चल जाएगा कि आपसे गलती हो रही है कि नहीं हो रही है या कहाँ पे हो रही है। तो इस इसलिए प्रीवियस ईयर कॉम्प्रहेंशन पैसेजेस पे अब आप ध्यान दीजिए। सेम चीज़ चलेगा क्लोज टेस्ट के साथ भी। प्रीवियस ईयर में जो क्लोज टेस्ट दिए हों उन्हें आप सॉल्व कीजिए। कहाँ पे आप मिस्टेक कर रहे थे, ज़्यादातर प्रीपोजिशन बेस्ड जो रहते हैं क्वेश्चन, वहाँ पे ज़्यादा हमें प्रॉब्लम आती है क्योंकि पता नहीं चलता कि कौन सा बेटर प्रीपोजिशन वहाँ पे लगेगा। फिर सेंटेंस रीअरेंजमेंट, तो इसके तो अपने आपके तरीके अभी तक आप प्रिपेयर किए हैं तो पता ही होंगे कि कुछ ऐसे वर्ड होते हैं जिससे सेंटेंस शुरू नहीं होता जब भी पैसेज के फॉर्म में दिया रहता है, तो, तो वहाँ से हम चीज़ों को आइडिया लगा सकते हैं। प्लस सेंटेंसेस में भी एक फ्लो चलता है कि इसके बाद ये, इसके बाद ये, इस तरह से, तो वो आपको कॉम्प्रहेंशन से समझ में आना चाहिए कि ऐसा क्या हमारा सेंटेंस है जो इसके पहले तो नहीं हो सकता, ठीक है, या इसके बाद ही आना चाहिए। तो वहाँ पे कुछ ना कुछ एक टाइमलाइन बन रही होगी, कुछ सीक्वेंस होगा, उस सीक्वेंस को पकड़ना होता है रीअरेंजमेंट में। तो ये सारी चीज़ें हैं कॉम्प्रहेंशन, और इसका कोई शॉर्टकट नहीं, कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हम कर लें और चीज़ें हमसे बनने लग जाएं ऑटोमेटिक। ये लॉन्ग टर्म की चीज़ है। फिर भी आपको इस लेवल, इस मोमेंट पे अभी आपको डिस्करेज नहीं होना है, आपको बस करना है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, इस पे आपको ध्यान रखना है। सारी आपकी प्रैक्टिस उसी से हो जाएगी, सेंटेंस समझना, सेंटेंस पढ़ना। और दूसरी एक चीज़ बात, जब भी आप पैसेज पढ़ें तो बोल बोल के मत पढ़िए। बोल के पढ़ने से क्या होता है, एक तो हमारा जो फोकस है वो कम हो जाता है और दूसरा हमें टाइम ज़्यादा लगता है। तो हमेशा जब भी रीडिंग आप करें तो आपके लिप्स भी नहीं चलने चाहिए, बिल्कुल आप बिल्कुल साइलेंट मोड पे सिर्फ आपकी आंखें मूव होनी चाहिए और मन ही मन आपकी रीडिंग चलती रहनी चाहिए। तो बोल के बोल बोल के नहीं पढ़ना है, बिना बोले आपको पढ़ना है। अटेंशन फोकस उसमें ज़्यादा रहता है, प्लस चीज़ें आपको रिटेन ज़्यादा होंगी और सबसे बड़ी बात टाइम कम लगेगा। तो ये चीज़ कुछ बेसिक टिप्स हैं जो आपको ध्यान रखनी है कॉम्प्रहेंशन बेस्ड क्वेश्चंस सॉल्व करने में।
तो कॉम्प्रिहेंशन वाला पार्ट हो गया, ग्रामर का पार्ट हो गया, वोकेबलरी का पार्ट हो गया। अगेन एक चीज़ और मैं आपको एम्फेसिस कर दूं बुक को रिलेटेड, क्योंकि मेरे पास बहुत क्वेरी आती है, हर कोई एक ही सवाल पूछता है कौन से बुक से करें। तो बुक को लेके बिल्कुल भी आपको परेशान नहीं होना है। कोई भी मैजिकल बुक नहीं है जिससे सवाल आ जाते हो एज इट इज़ या जो आपकी बेहतर तैयारी करवा दे। सारी किताबें एक जैसी हैं, सेम कंटेंट है, थोड़ा बहुत एक्सप्लेनेशन ऊपर नीचे हो सकता है, तो वो आप अपनी प्रेफरेंस से चीज़ खरीद ही चुके हैं। तो जो आपने बुक खरीदी है अभी वही बेस्ट है, उसी को आपको दो बार एग्जाम के पहले आप पूरी तरह से रगड़ के जाना है, ठीक है। तो ये हमारी इंग्लिश की स्ट्रेटेजी पूरी हुई एक मंथ में। एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है, जितना आपने पढ़ा है अभी तक उस सबको आपको अब समेटना है, आपको अपनी पढ़ाई को अब कंसोलिडेट करना है और रायता नहीं फैलाना है कि ये भी कर लें वो भी कर लें सब कुछ कर लें। अब आपका ये टाइम है, प्राइम टाइम है जब आपको चीज़ों को कंसोलिडेट करना है, चीज़ों को अब समेटना है। तो इस हिसाब से अपनी स्ट्रेटजी बनाइए कि एक महीने में जितनी भी चीज़ें आपने देखी हैं उन्हें आप किस तरह से अब रिवाइज और रिकॉल कर सकते हैं। All the best.